नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI पेपर्स में। दोस्तों, RITES ने यानी कि rail India technical and economic service ने अप्रेंटिस की वैकेंसीज निकाली हैं। ये वैकेंसीज ग्रेजुएट लेवल यानी कि engineering, non engineering, diploma and ITI की होने वाली है। इसका eligibility criteria क्या है, एज लिमिट क्या है एंड क्या क्या चीज़ें इसमें फर्दर गिवन है, इस चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, जो फॉर्म फिलिंग डेट है एक दिसंबर से लेकर बीस दिसंबर तक है, यानी कि आपके पास टोटल ट्वेंटी डेज है। अगर हम वैकेंसीज की बात करें तो ग्रेजुएट के लिए टोटल एक सौ सत्रह वैकेंसीज है, नॉन इंजीनियरिंग के लिए फोर्टी थ्री वैकेंसीज, Diploma के लिए ट्वेंटी एट एंड ITI के लिए सिक्सटी नाइन है। जो आपको पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगा दोस्तों, ग्रेजुएट के लिए फोर्टीन थाउजेंड, चौदह हजार रुपये, Diploma के लिए बारह हज़ार रुपये और ITI के लिए दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिलेगा। देखिए, ITI में किस ट्रेड के ऊपर ये वैकेंसीज है। सिविल के लिए आपकी दो वैकेंसीज हैं, इलेक्ट्रीशियन के लिए टोटल चार वैकेंसीज हैं, अदर ट्रेड जिसमें मैकेनिक, वेल्डर, फिटर, टर्नर और प्लम्बर आता है, लेकिन ये कहीं भी स्पेसिफाई नहीं करा गया है कि पर्टिकुलर मैकेनिकल वेल्डर के लिए कितनी वैकेंसीज हैं, लेकिन जो total number of vacancies given है यहाँ पे दस गिवन है दोस्तों। जो सबसे ज्यादा वैकेंसीज गिवन है वो कैड ऑपरेटर और ड्राफ्ट्समैन के लिए है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 53 है। अगर हम बात करें इसके eligibility criteria की दोस्तों, तो इसमें कोई रिटन टेस्ट नहीं होने वाला है। जो आपके मार्क्स काउंट होंगे वो आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन के काउंट होंगे, जैसे कि अगर किसी ने ITI कराया तो उसके ITI के मार्क्स, किसी ने Diploma कराया उसके Diploma के मार्क्स, किसी ने ग्रेजुएट कराया तो उसके ग्रेजुएट के मार्क्स आपके काउंट होंगे। अगर किसी दो एप्लीकेंट के सेम नंबर ऑफ मार्क्स हैं, जिसकी एज ज्यादा होगी उसको कंसिडर करा जाएगा सबसे पहले। और जो मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स चाहिए वो सिक्सटी परसेंट चाहिए जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, और S C, S T, O B C and physically disable के लिए फिफ्टी परसेंट मिनिमम एग्रीगेट यहाँ पे रखा गया है। और दोस्तों, इस एप्लीकेशन को या इस अप्रेंटिस को N C V T plus S C V T दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। देखिए, किस केस में आप एलिजिबल नहीं होंगे, अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है, आपका फुल Diploma, ग्रेजुएशन या ITI कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उस केस में आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। अगर आपकी एज अठारह साल से कम है तो उस केस में भी आप इस फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाएंगे, यानी कि इसकी जो मिनिमम एज क्राइटेरिया है वो 18 ईयर है। मैक्सिमम एज का यहाँ पे कोई भी क्राइटेरिया नहीं गिवन है दोस्तों। मैं ये केवल ITI के लिए बता रहा हूँ, ऐसा क्यों, फर्दर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। किसी ने पहले से अगर अप्रेंटिस करी है तो वो भी इसके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, और अगर किसी ने ट्रेनिंग करी है या जॉब करी है जिसके पास जॉब का एक्सपीरियंस है एक साल का, तो वो भी इस अप्रेंटिस के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। अगर हम बात करें ग्रेजुएट लेवल की, अगर ईयर ऑफ पासिंग एक बारह दो हजार अठारह से पहले का है तो वो भी इस केस में एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन ये वाली कंडीशन, लास्ट वाली जो फिफ्थ नंबर की कंडीशन है, वो ITI और नॉन इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स के लिए नहीं है। अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि इसमें दो तीन चीजें आपको एक्स्ट्रा करनी होंगी। जैसे आपको एनएपीएस की वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना होगा और फर्दर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको इसकी स्कैन कॉपी इनके गूगल फॉर्म में अपलोड करनी होगी। देखिए, सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होगा। सबसे पहले तो आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स को अचीव करना होगा। इनकेस अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो आपको इन्फॉर्म करा जाएगा ईमेल के थ्रू, या उनकी आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी इस चीज़ को चेकआउट कर सकते हैं। सो आप ईमेल को रेगुलरली चेक जरूर करना। सत्यापन के समय आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को कैरी करना होगा। अगर आपको और भी कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है या आपकी कोई क्वेरी है तो ये इनकी एक ऑफिशियल ईमेल आईडी है जिसके थ्रू आप ईमेल कर सकते हैं अपनी फर्दर अपनी कोई भी क्वेरीज को रिजॉल्व करने के लिए। तो दोस्तों, ये था RITES नोटिफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching.